नमस्कार साथियों, class twenty four में आपका स्वागत है। आज आपके लिए एक इम्पोर्टेंट सेशन लेके आए हैं और वो सेशन जैसा कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा कि RAS की तैयारी से पूर्व है ये बातें जरूर जान लें। देखो, RAS की तैयारी कर रहे हो, पढ़ाई तो आपको करनी है, वो तो करनी ही है, उसका कोई ऑप्शन नहीं है, उसके ऊपर तो चर्चा करते रहेंगे, डेली करते हैं। आज ये है कि पढ़ाई के अलावा आपको कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको सदैव ध्यान रखनी है। और ये एक बहुत ही आसपास का अनुभव है, आसपास के मेरे मित्र हैं जो लगे भी हैं, बहुत सिलेक्टेड हैं, कुछ असफल रहे हैं तो असफल क्यों रहे हैं, क्या कारण है, उन सब के अनुभव के बाद में मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। चार पांच छोटी छोटी बातें हैं, उनको आप जीवन में आत्मसात कर लेना। उनका यदि आत्मसात कर लिया तो मतलब आपको कोई रोकने वाला नहीं है। ये मैं तय लिख के दे रहा हूँ, क्योंकि RAS कोई बहुत बड़ी एग्जाम नहीं है, राजस्थान की सबसे बड़ी एग्जाम है, लेकिन जीवन के हिसाब से या मनुष्य के सामने देखें तो एक बहुत छोटी सी चीज़ है, बहुत छोटी सी चीज़ है। लेकिन कुछ छोटी छोटी बातें हैं, उनका आपको आत्मसात करना पड़ेगा। वो बताता हूँ मैं एक एक करके आपको। यदि तैयारी कर रहे हो RAS की तो सबसे पहले आपके अंदर एक कंटिन्यूटी होनी चाहिए, निरंतरता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब आग लगाते हैं अपन, और जो बहुत ही घास फूस होता है उसमें आग लगाते हैं तो क्या बहुत बड़ी आग लगती है, लेकिन वो लगती क्या है, अल्पकाल के लिए लगती है, वो एक या दो मिनट के अंदर फुस हो जाती है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपने एक दिन मोटिवेशनल वीडियो देख लिया और जोश आ गया और बारह तेरह चौदह घंटा पढ़ रहे हो और पाँच सात दिन तक पढ़ रहे हो, आप एक सप्ताह तक पढ़ रहे हो, उसके बाद एकदम फुस हो गया, जिस प्रकार से वो आग बुझ जाती है वैसे आपके अंदर एक दीपक जलना चाहिए, दीपक निरंतर, जो निरंतर लो देता रहे, निरंतर आपके अंदर प्रकाश उत्पन्न करता रहे। निरंतरता बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप इस तरह का व्यवहार कर रहे हो कि सात दिन बहुत तेज पढ़ लिए और उसके बाद एकदम से लेट के, ऐसा नहीं होना चाहिए। निरंतरता है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक। सेकंड चीज में यदि आप देखो तो फोकस आपका केंद्रित होना चाहिए एक चीज के ऊपर। RAS की तैयारी कर रहे हो और आपके दिमाग में ये आ रहा है कि यार मैं सेकंड ग्रेड की तैयारी कर लेता हूँ, साथ में पटवारी का निकला हुआ है अभी पटवारी की दे देता हूँ, तो ये चीजें दिमाग में नहीं आनी चाहिए। RAS एक बहुत बड़ा सिलेबस है यार, कम से कम अठारह बीस उसमें सब्जेक्ट होते हैं और उन सब्जेक्टों को पढ़ने में लगभग बारह महीने लग जाते हैं। अब मैं आपको ख्वाब दिखा दूं कि आप पाँच महीने में, छः महीने में, दस महीने तैयार करके देखो, दस महीने में भर्ती कंप्लीट नहीं होती RAS की, वो आपको ही पता है। इसमें मैं आपको कुछ भी बोल दूं, लेकिन आप में मतलब वो फोकस होना चाहिए एक चीज़ पे। और कम से कम मैं कहता हूं कि दो साल तो आप में होना ही चाहिए ये चीज़ें। भाई दो साल आप में कम से कम दो साल का आपके अंदर उस एक चीज़ के ऊपर फोकस होना चाहिए। उसके बाद में यदि भर्ती है वो लेट लतीफ़ी होती है तो आप थोड़ा बहुत इधर उधर देख सकते हो जो आपके सिमिलर एग्जाम हो उसको, लेकिन निरंतर डेढ़ दो साल जम के तैयारी करो, एक ही चीज़ के ऊपर फोकस होना चाहिए। थर्ड चीज़ है वो इंपॉर्टेंट ये हो जाती है कि धैर्य, पेशेंस की परीक्षा RAS. आपको पता है कि ये फोर स्टेजेज में होती है, चार चरण में RAS की परीक्षा वो कंप्लीट होती है। अब चार चरण में आप बोलोगे कि चरण तो इसमें तीन ही होते हैं, चौथा कहाँ से जोड़ दिया?
देखो, पहला चरण प्रीलिम्स होता है, उसके बाद मेंस होता है, उसके बाद इंटरव्यू होता है, और एक चरण है वो तीनों चरणों के साथ में जुड़ा होता है, गुप्त रूप से आपको पता नहीं है, वो है कोर्ट वाला चरण। भाई कोर्ट के अंदर भर्ती प्रक्रिया ना जाए R A S की, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ये तो एक मतलब बहुत बड़ा एक एक अचंभा हो जाए ऐसा, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो कोर्ट के अंदर जाएगी, लेट लतीफ़ी होती है। अभी इस भर्ती का ही देख लो आप, रिजल्ट आ गया, कितने आज तीन महीने हो गए, कब इसके इंटरव्यू स्टार्ट होने थे, लेकिन चल रहा है बस नॉर्मल, वो कोर्ट की प्रोसीजर साथ में चल रही है। तो उसके लिए आपको धैर्य, पेशेंस होना चाहिए। आप में बहुत ज़्यादा उतावलापन है, जल्दबाजी है ऐसे कि कर लूँ मैं बस फटाफट, तो वैसा आदमी क्या होता है कि जब इस तरह की कंडीशन आती है तो वो टूट जाता है, छोड़ छाड़ के, या तो वहाँ से पलायन कर जाता है कि नहीं नहीं मेरे को इसमें जाना ही नहीं है, हज़ार गालियाँ दी। तो वो इससे अच्छा है कि पहले ही आप जान लो कि R A S के अंदर आपको पेशेंस तो बहुत ज़रूरी है। एक भर्ती है वो मिनिमम डेढ़ से दो साल है वो कंप्लीट ज्वाइनिंग वॉइनिंग करने में ये इतना ले ही लेती है, ये वो भी बहुत फास्ट करवाते हैं, बाकी तीन तीन साल लेती हैं। तो वो आप में पेशेंस वाली चीज़ है, वो होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप डगमगा जाओगे बहुत जल्दी। हो सकता है आपका फ्री हो गया, बाद में मेंस के लिए उन्होंने पाँच छः सात महीने निकाल दिए, तो आप क्या है कि धैर्य नहीं है तो बीच में ही छोड़ के बाद में चले जाओगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और चौथी चीज़ मैं आपको ये बताता हूँ कि R A S की तैयारी कर रहे हो तो इसका बहुत ज़्यादा आप ऐसे प्रचार प्रसार ना करें कि परिवार में जा रहे हो, घर पे जा रहे हो, वहाँ पे करो मैं R A S की तैयारी कर रहा हूँ मैं, ठीक है, रिश्तेदारों को बोल रहे हो, तो वो रिश्तेदार पहले तो मन लगा के सुनते हैं, जब बारह महीना दो साल बाद सिलेक्शन नहीं होगा ना तो वो आपको ही चिकोटी काटेंगे, अरे वो क्या R A S वाला रिजल्ट क्या तेरा वाक नहीं, उनको पता है आपका नहीं हुआ अब की बार, फिर भी वो पूछेंगे कि भाई ये क्या जवाब देता है, तो वो आपको परेशान करने वाले होंगे। चुप्पा चुप अपनी तैयारी करें, बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार ना करें, क्योंकि मेहनत बोलेगी आपकी, आपके बोलने से कुछ नहीं होगा, आपकी मेहनत है, जब जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन वो आवाज़ देगा, न कि आप जो बोल रहे हो भाग भाग के कि मैं सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा हूँ, तो शुरू शुरू में आपको ऐसे इज्जत की नज़र से देखेंगे कि हाँ अच्छा अच्छा R A S की तैयारी कर रहा है, अरे यार ये तो गाँव में ऐसे ही घूमता था, R A S की तैयारी कर रहा है। लेकिन बाद में दो एक साल बाद में आप जाओगे तो वही परेशान करना स्टार्ट कर देंगे आपको, जो रिश्तेदार आसपास के जो परिवार वाले हैं, आस पड़ोस के लोग हैं, वो सब आपको बाहर जाओगे। तो इससे अच्छा है आप तो ये बोला करो सीधा कि कोई जयपुर रह रहा है, कहीं रह रहा है, कि बस मज़े ले रहे हैं ज़िंदगी के, मतलब कि ज़िंदगी के ले रहा है या तेरी ज़िंदगी ले रही है, दोनों ले रहे हैं एक दूसरे के, फुल मज़े ले रहे हैं। क्यों आपको प्रचार प्रसार करना, अपना चुप्पा चुप अपनी मेहनत करते रहो। और पांचवी इंपॉर्टेंट चीज़ है R A S की तैयारी कर रहे हो तो, ये एक प्रेम प्रसंग वाली बात बता रहा हूँ। ये क्या आप, ये उम्र ही ऐसी है, बीस पच्चीस साल के बीच में क्या होता है, हार्मोन बहुत तीव्र गति से रिलीज होते हैं, तो ये बायोलॉजिकल फेनोमेना है, तो प्रेम प्रसंग चलना एक स्वाभाविक सी बात है। तो इससे आप बच के निकल जाओ, और जो इस टाइम बच के निकल गया वो मतलब जीवन में बहुत कुछ हासिल कर लिया। ये आपका बहुत टाइम बर्बाद कर देगी, आपको पता ही नहीं चलेगा। शुरू शुरू में आपको लगेगा कि हाँ देखो साथ में पढ़ाई करते हैं, पार्क में बैठ के पढ़ते हैं, इतना फायदा हो रहा है, वो हो रहा है, कोई फायदा नहीं हो रहा है। आप दो घंटे के फायदे के चक्कर में आप आठ घंटे खराब कर रहे हो, उसका आपको कुछ भी पता नहीं चल रहा, वो आपका हिडन नुकसान हो रहा है जिसका आपको पता ही नहीं है।
और ये प्रेम प्रसंग भी कब होता है, जब प्रीलिम्स निकल जाती है और मेंस होता है, उसके बीच वाला दायरा होता है, सबसे इंपॉर्टेंट फेज होता है वो। उस समय एक एक मिनट का बहुत बड़ा महत्व होता है, उस समय ये प्रेम प्रसंग होता है। तो इससे आप बचकर रहें, पूरा फोकस रखें, एकदम पूरा अपने टारगेट पे रखें, बिजी रहें एकदम पूरे। इस तरह का मतलब फितूर दिमाग में आए ही नहीं आपके, पूरा पढ़ रहे हो उतनी देर पढ़ो, सो, और उसके बाद भी टाइम मिलता है तो एक्सरसाइज करने के लिए निकल जाओ, दो घंटे बढ़िया पसीना बहा के आओ आप, कुछ नहीं ऐसे। तो इन चीज़ों से थोड़ा सा बाहर निकलेंगे। ये पांच चीज़ अब यदि आप ध्यान रखोगे पढ़ाई के अलावा तो सफलता तय है। अब उसके लिए हो सकता है बारह महीने की जगह दो साल लग जाएं, दो साल की जगह तीन साल लग जाएं, आपका सिलेक्शन तय है, ये कोई नहीं रोकने वाला है। और दूसरी बात, ये कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप इक्कीस साल की उम्र में एस डी एम बने हो या इकतीस की उम्र में एस डी एम बने हो। आप S D M S D M हो, जिस दिन रिजल्ट आता है उस दिन आपको खुशियां उतनी ही मिलती हैं। और अनुभव के साथ यदि बनते हो तो उसके कुछ फायदे और उसके कुछ जो खुशियां हैं वो अलग ही होती हैं। नहीं तो क्या है कि बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में बन जाता है, वो भी ठीक नहीं है। सच बताता हूँ मैं आपको, जो यंग यंग कई एस डी एम बने हुए हैं, वो एक आपने वीडियो देखा होगा ये नागौर वाला, वो एस डी एम है, वो उसमें हाफ पैंट में जा रहा है डॉक्टर के पास में, डॉक्टर बोल रहा है तेरी पिटाई कर दूंगा मैं। तो वो इमेच्योरिटी थी उस एस डी एम की, वो वहाँ पे ऐसी हरकत कर रहा था। तो थोड़े धक्के वक्के खा के बनते हैं तो उसका कुछ फ़ायदा भी अलग होता है, वो अनुभव के साथ नौकरी करता है। तो आप इन चीज़ों को ध्यान रखें, पांच चीज़ों को, तो आपको काफ़ी सारा इस चीज़ के अंदर फ़ायदा मिलेगा। Thank you, thank you very much.